क्या सच में अगर हम अपने घर पर Capacitor का कनेक्शन कर लेते हैं तो हमारा जो बिजली का बिल है वो कम हो जाएगा? अगर कम होगा भी तो कितना कम होगा? आपने YouTube पर हज़ारों वीडियो देखे होंगे और उसमें आपको बताया होगा अगर आप Capacitor का कनेक्शन अपने घर पर कर लेते हैं तो आपका जो बिजली का बिल है वो बहुत कम हो जाएगा। कई यूट्यूबरों ने तो आपको बताया होगा कि आपका जो बिल है वो आधा हो जाएगा। अगर पहले आपका 100 यूनिट आ रहा था तो 50 यूनिट हो जाएगा। तो क्या सच में ऐसा होता है अगर हम Capacitor का कनेक्शन कर लेते हैं तो हमारा जो बिजली का बिल है वो इतना कम हो जाता है? तो आज के वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में समझेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि हमें इसके कनेक्शन को किस प्रकार से करना है जब हमारा बिजली का बिल कम होगा, और ये भी जानेंगे कि किस कंडीशन में बिजली का बिल कम होता है और किस कंडीशन में हम Capacitor लगा लेंगे तो हमारा जो बिजली का बिल है उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। इसको अच्छे से समझने के लिए आपको दो बातें पता होनी चाहिए, एक तो पावर फैक्टर, दूसरा टाइप ऑफ लोड। अगर आप इसके बारे में जानते हैं तो आप आसानी से समझ सकते हैं कि कब हमें Capacitor को लगाना है और हमारा उससे बिजली का बिल कम हो जाएगा। तो दोनों का रिलेशन होता है कि दोनों पर निर्भर करता है कि आपका Capacitor लगाने से बिल कम होगा या नहीं होगा। तो देखिए, आपको पावर फैक्टर के बारे में तो पहले से पता होगा। अगर आपको पावर फैक्टर के बारे में पता नहीं है तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पावर फैक्टर का एक डिटेल वीडियो बना के देंगे जिसको आप आसानी से समझ पाएंगे। और दूसरा, आपको पता है कि हमारे electrical में तीन प्रकार के लोड होते हैं, एक रेजिस्टिव लोड, इंडक्टिव लोड और कैपेसिटिव लोड। इन दोनों के रिलेशन से ही आपके बिजली के बिल पर फ़र्क पड़ता है। जैसे कि पावर फैक्टर है वो डायरेक्टली फ़र्क पड़ता है आपके Electricity Bill पर। अगर आपका पावर फैक्टर कम होगा तो आपका जो बिजली का बिल है वो ज़्यादा आएगा। और जो पावर फैक्टर होता है इसको, इस पर फ़र्क पड़ता है आपके जो घर के लोड हैं, किस प्रकार का लोड आपके घर का ज़्यादा है उसका डायरेक्टली प्रभाव आपके पावर फैक्टर पर पड़ेगा। तो आपको इसको समझने के लिए आपको Capacitor लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, इसके लिए आपको अपने घर का पावर फैक्टर पता होना चाहिए। आपको अपने घर का पावर फैक्टर कैसे पता करना है, आपके यहाँ जो एनर्जी मीटर लगा हुआ है आपको उसके पास जाना है और उसके स्क्रीन में देखना है और साथ में आपका एक स्विच लगा होगा उसके पास, उसको प्रेस करते जाना है। तो आप जैसे ही उसको प्रेस करते जाएंगे तो कुछ टाइम बाद एक ऐसी वैल्यू आएगी जिसमें पॉइंट नाइन या पॉइंट एट या पॉइंट सेवन ऐसी कुछ वैल्यू रहेगी और उसके आगे पी एफ लिखा होगा। तो वो आपके घर का पावर फैक्टर होता है। अगर आपके घर का पावर फैक्टर पॉइंट नाइन है तो अगर आप Capacitor लगाएंगे तो आपके जो बिजली का बिल है उस पर ज़्यादा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ना के बराबर प्रभाव पड़ेगा।
और अगर आपका पावर फैक्टर 0.8, 0.7 या 0.6 है तब आपको Capacitor लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे आपका जो बिजली का बिल है वो कम हो जाएगा। मान लीजिए आपके घर का पावर फैक्टर 0.8 है, तब आपको Capacitor लगाना होगा, उसकी कम वैल्यू रहेगी, आपको कम के बी ए आर का Capacitor लगाना होगा। और जब आप Capacitor लगाएंगे तो आपका जो बिजली का बिल है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। लेकिन अगर आपके यहाँ पर पावर फैक्टर की वैल्यू 0.6 है, इतनी कम है, तो आपका जो बिजली का बिल है अभी ज़्यादा आ रहा होगा। तो उस टाइम पर अगर आप सही Capacitor का चुनाव करेंगे, सही के बी आर का Capacitor वहाँ पर लगाएंगे, तो आपका जो बिजली का बिल है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर बिजली का बिल को देखना है कि आपको कब ज़रूरत है Capacitor लगाने की। आपको अगर 0.9 पावर फैक्टर आपके घर का है तो आपको Capacitor नहीं लगाना है। अगर उससे कम है तो आपको उसके Capacitor की सही वैल्यू को सिलेक्ट करना है, उसके बाद वहाँ पर लगाना है। तो देखिए इसके कनेक्शन को आपको कैसे करना है। जैसे आपका जो मेन सप्लाई आ रही है पोल से, जो भी दो वायर आ रहे होंगे आपका न्यूट्रल और फेस, उस वो आपके कनेक्ट होंगे मीटर में, और मीटर से जो आउटपुट निकली होगी जो फेस और न्यूट्रल, वो आपके एमसीबी या फ्यूज़ या जो भी स्विच बोर्ड है वहाँ पर आ रहे होंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, जो आपका मीटर से जो वायर निकल के आ रहे हैं जहाँ पर भी कनेक्ट हो रहे हैं वहाँ पर आपको Capacitor लेना है। तो Capacitor में आपको दो पॉइंट मिलेंगे, तो एक पॉइंट को आपको फेस में कनेक्ट कर देना है और दूसरे पॉइंट को कनेक्ट कर देना है न्यूट्रल में। आपको इसके सिंपल से कनेक्शन कर देना है और इसका कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है, आपको ऐसे ही कर देना है, तो ये उससे कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्शन हो जाएगा। तो जो आपका पावर फैक्टर है वो कम हो जाता है, वो उसको मेंटेन कर लेगा और जो आपका बिजली का बिल है वो कम कर देगा।